Hi friends welcome to my YouTube channel Princess Chandni Forever Vlogs so आज मैं आपको दो स्टेप्स बताऊंगी जो आप समर्स में कर सकते हो जिससे आपकी स्किन डल नहीं रहेगी एंड ब्राइट हो जाएगी। सो, दो स्टेप है उसमें से पहला स्टेप है क्लिनजिंग इससे आपकी स्किन ब्राइट होगी पोर्स श्रिंक होंगे एंड आपकी स्किन काफ़ी मज़े की बन जाएगी। सो, स्टार्ट करते हैं एंड मैं अभी मॉर्निंग में उठ के सबसे पहले सोचा स्किन केयर करके आपको दिखा देती हूँ। अभी तक मैंने अपना मुंह नहीं धोया है एंड अभी मॉर्निंग है। सो, सबसे पहले करते हैं स्किन केयर। करने के लिए हमें ले लेना है मिल्क एंड आप कच्चा मिल्क भी यूज़ कर सकते हो वो ज़्यादा बेटर रहेगा एंड बॉयल वाला भी यूज़ कर सकते हो। सो, कोई भी मिल्क चलेगा। सो, हमें पहले ले लेना है मिल्क एंड उसके अंदर हमें चार से पाँच ड्रॉप्स डालने हैं लेमन के। So one two three four five. So हमने फाइव ड्रॉप्स लेमन के मिल्क में ऐड कर देने हैं एंड फिर इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद दो तीन मिनट के लिए इसको साइड पे रख दे ताकि लेमन एंड मिल्क अपने में अच्छे से मिक्स हो जाए। सो, दो तीन मिनट होने के बाद ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है एंड लेमन इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है। हो सके वहाँ तक ठंडा मिल्क लीजिए सो आपकी स्किन पे ज़्यादा अच्छा इफेक्ट करेगा। कॉटन ले लीजिए, टिश्यू पेपर यूज़ मत कीजिए क्योंकि टिश्यू पेपर से हमारी स्किन पे रेसेस हो जाते हैं, स्क्रैच हो जाएगी स्किन। सो एक सॉफ्ट कॉटन ले लीजिए, इसको इसके अंदर डिप कीजिए एंड डिप करने के बाद क्लींस कीजिए अपनी स्किन को। सो, ये जो सारी रेमेडीज़ है वो कोई भी एज ग्रुप के लोग यूज़ कर सकते हैं, बच्चे, बूढ़े, लेडीज़, जेंट्स, गर्ल्स, बॉयज़। बस जो बॉयज़ होते हैं उनकी स्किन हार्ड होती है तो उन पे ये सारी चीज़ें थोड़ी देर बाद असर करती है एंड गर्ल्स पे जल्दी असर करती है क्योंकि गर्ल्स की स्किन मुलायम होती है एंड बॉयज़ की थोड़ी हार्ड होती है, लेकिन दोनों को ही इससे फ़र्क पड़ता है। सो, कोई भी गर्ल्स बॉयज़ ये यूज़ कर सकते हैं। सो, इस क्लींजिंग मिल्क से मैंने अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है एंड तीन चार मिनट इसको ऐसे ही सूखने देते हैं एंड इसके बाद फेस वॉश करते हैं। सो, मास्क बनाने के लिए हमें ले लेना है राइस का आटा एंड जो क्लींजिंग मिल्क हमने रेडी किया था वही हम यूज़ करेंगे। ये क्लींजिंग मिल्क इसके अंदर मिक्स करके इसका पेस्ट बना लेना है।
सो नेक्स्ट स्टेप हम करेंगे अपने फेस पे मास्क अप्लाई। उसके लिए हमें ले लेना है ये चावल का आटा। सो, दो टेबलस्पून चावल का आटा ले लीजिए। एंड इसके अंदर हमें हमने जो क्लिनजिंग मिल्क रेडी किया हुआ है वही इसके अंदर ऐड करेंगे। सो, ये चावल के आटे में क्लिनजिंग मिल्क ऐड करना है। एंड फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए, पेस्ट जैसा बना लीजिए इसका। एंड इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ऐसे आपको अपने फेस पे फिंगर्स की हेल्प से लगाना है। एंड ब्रश बिल्कुल भी यूज़ मत करना, ब्रश से हमारी स्किन पे रेसेस हो जाते हैं, स्क्रैचेस आ जाते हैं। सो, हमेशा अपनी फिंगर्स का इस्तेमाल कीजिए स्किन केयर के लिए। एंड इसको अपने फुल फेस पे इसका मास्क लगा लीजिए। एंड मैं मिलती हूँ आपको ये मास्क लगा के वॉश करने के बाद। सो, मैंने कर लिया है अपना फेस वॉश एंड आप रिजल्ट्स देखिए, मेरी स्किन कितनी ब्राइट एंड फ्रेश लग रही है। आप वीडियो के स्टार्टिंग में देखिए एंड अभी देखिए कितनी ब्राइटनेस आ गई है, कितनी फ्रेशनेस आ गई है एंड स्किन कितनी स्मूथ हो गई है। सो, आप भी ये मास्क और क्लिनजिंग मिल्क ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि गर्मियाँ स्टार्ट हो गई है। गर्मियों में अपनी स्किन की केयर लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। dullness आ जाती है, blemishes आ जाती है, ये सारी चीज़ें ये brightening mask and brightening cleansing आपकी अच्छी कर देगा। सो, आलस मत कीजिए, स्किन अच्छी करनी है तो थोड़ा तो हिलना डुलना पड़ेगा। सो, ज़रूर ट्राई करना एंड स्किन की केयर लेना एंड अपनी स्किन को हाइड्रेट रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। So please do skin care. Morning में उठने के बाद मैं ये स्किन केयर कर ही रही थी, तब मुझे याद आया क्यों ना आपके साथ भी ये शेयर कर लूँ। अभी तक मैंने बात भी नहीं किया है एंड सुबह में फेस वॉश भी नहीं किया था, डायरेक्ट ये स्किन केयर की है। एंड इसके बाद मैं बाथ लूँगी, शावर लूँगी एंड रेडी होंगी। अभी तो रिंग लाइट भी ऑन नहीं है, फिर भी आप ब्राइटनेस देखिए कितना ज़्यादा ब्राइटनेस आ गई है ये मास्क एंड क्लिनजिंग मिल्क से। सो, बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है ये। सो ट्राई करना एंड मेरी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर करना। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching friends.